कि वह सामनी देख रहे हो क्या मस्त गाउं है है क्योंकि जितनी आगे को हम अब पढ़ते जाएंगे न उतना ही रिमोट एरिया शुरू होता जाएगा मैं जा रहा हूं हर्की दून की ट्रिप के लिए और ये मेरी सोलो ट्रिप है हर्की दून की तो भई हर हर शम्भू का नाम लेके आज की यात्रा शुरू करते हैं और अपनी लाड़ी रेड़ी है टाइम हो रहा है अभी छे बच के दस मिनट गर्सेतों में निकल गया था करीबन शड़े पांच भी है और हुआ हुआ है कि आण हम जा रहे हैं तक या कि टालुका तक जैसा भी होगा कि आज हो हम कहां तक जाशक अबर फिलहाल आज एपली इतना थो हम साग्री तक जा करेंगे अधर्वाइज हम जो है आज का स्टे सांक्री में ही करेंगे तो बस मैं हूँ अभी ये मसूरी वाले रोड़ पर जल्दी से मसूरी क्रॉस करते हैं ये लो वाई पहुंच ले मसूरी लाइबरेली चॉप कि इता खाली है सब यहां पर यहीं शाम को आजाओ इतनी भीड मिलेगी मतलब दिन के टाइम आजाओ पाउं रखने की जगें नहीं मिलती बाई यहां इतने लोग आजकल आप मसूरी आने लगें और वो देखो सामने की पहाड़ यहां तो भई देखो हमने केंप्टी फॉल पीछे छोड़ दिया है और अभी हमने नीचे की तरफ को उतर रहें तो अभी आगे जाके आएगा यमुना ब्रीज तो यह हमारा मसूरी केंप्टी फॉल इधर वाला जो एरिया वो इधर रहा जाएगा और हम पहुंच जाएंगे उदर जानपूर और जानसार की साइड को हम जैसी यमुना ब्रीज को प्रॉस करेंगे हम उस तरफ महुंच जाएंगे ओके तो भाई कुछ उपन चुके हैं हम यमुना ब्रीज हुदा ये सामने ब्रिज दिख रहा है न यए ओ कि य यह है म्ना ब्रीज और इसके नीचे से जो नदी बैके जारी ओर और यह ब्रीज हो गया है पुराना तो अब इसके अada यह वाला ब्रीज यह बनके तयार हो रहा है तो देखता हूं मेरा experience कैसा रहेगा हर की दून का बाकि मोरी सांकरी की तरफ मैं आज से पहले कभी नहीं गया हूं तो यह फर्स टाइम ही होगा कि मैं मोरी और सांकरी की तरफ जा रहा हूं और कैसा मेरा experience रहेगा वो आपके साथ पूरा share करता रहूँगा मैं फिलहाल अभी दूप पूरी अच्छे से निकल चुकी है जब मैं घर से निकला था तब तो पूरा अंधेरा था बट अब अच्छे से दूप निकल चुकी है तो यह आगे नेनबाग गाओं बाकी यह नीचे है यमुना नदी और अब जैसी हमने पीछे से यमुना ब्रीज क्रॉस कर दिया था ना तो पहाड के इस तरफ जहां पर हम चल रहे हैं यह है पूरा जौनपूर का एरिया और पहाड के उस तरफ है पूरा जौनसार बावर यह बाकी देखो यार वैसे तो मैंने फांस दिनका अपना प्लाइन बनाया हुआ हर्की दून सब करके रखा है कि कैसे जाना है कि लिधा जाना है अब हैं बस अभी यहीi सॉचरों कि आज अरकिदुन का permit मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा मिल जाए तो अच्छा है नहीं मिलेगा तो फिर सांक्री में ही आज स्टे करना पड़ेगा और कल सुभह जो है फिर हरकिदुन का permit लेके तालू का जाकर फिर अपनी जो है ट्रेकिंग कल स्टार्ट करनी बड़ेगी बट अगर मुझे आज ही पर्मिट मिल जाता है तो फिर जो है ट्रेक मैं आज ही शुरू कर दूँगा और फिर मैं स्टे करूँगा तालुका से लगवक आठ किलोमेटर आज मैं कवर कर लूँगा ऐसा मैंने प्लैन बनाया है तो मैं गंगार विलेज है तालुका से आठ किलोमेटर आगे वहाँ तक मैं आज कवर कर लूँगा तो कल फिर जो है मेरा डिस्टेंज जो मैंने कवर करना हर की दून के लिए वो काफी कम रह जाएगा बड़ देखो क्या होता है कैसे होता है जब पहुचेंगे सांकरी तभी पता लगेगा तो आल डिपेंड्स ओन कि आज मुझे परमिट मिलता है कि नहीं मिलता है धूप की तरफ को आगे नहीं तो पीछे पता है क्या पीछे पहाड़ी में 20-25 किलोमेटर से दूप भी नहीं थी तो वहां थंडा सा लग रहा था आप दूप पढ़ रही है न इस तरफ को तो ठीक है थोड़ा गर्मी लग रही है वरना पहाड़ों में अगर धूप ना हो न जिस एरिय में और हवा चल रही हो तो भाईया इतना थंडा होता है कि क्या बता हूं थोड़ा थोड़ा धूप भी पढ़ रही है तो ठीक लग रहा है उतना थंडा नहीं लग रहा है कि अब देखो लाखा मंडल यहां पर से जहां पर मैं हूं डाम्टा में डाम्टा थोड़ा पीछी रह गया एकादा किलो मेटर तो यहां पर से लाखा मंडल है लगबग 23 से 25 किलो मेटर और फिर उससे आगे है नौगाउं कि पिछली बाहर रह गया था मेरा यह वाला जो दारा है यह क्यार करना यहां देख रहे हो क्या मस्त भारे वहते हैं इसे कहते हैं गंगनानी धारा और यह है पूरा रवाई जौनपूर वाला एरिया लेफ्ट को यह रोड जाएगी लाखा मंडल के लिए तो यह नीचे वाला एरिया जो पुल क्रोस करके उधर साइड तो यह लाखा मंडल को चला जाएगी रोड पांच किलो मेटर के बाद यहां से लाखा मंडल जो है स्टार्ट हो जाएगा तो यह उधर की तरफ है पूरा जौनसार बावर वाला एरिया तो लाका मंडल गयों जो जोन सार बावर में आता है बाकी आगे हमें इधर बढ़ते रहना है जो अगली जो डेस्टिनेशन हमारी वो है नौगाउं लगवक्त 10-11 किलोमेटर है यहां से नौगाउं तो भाई यह पहुंच चुके हम नौगाउं अब यहां से हमें आगे जाके लेना है जो रोड जाती है मोरी की तरफ को पीछे नौगाउं तक तो रोड मैंने देखी हुई थी जब मैं यमनोतरी के लिए आया था तो सीधे बढ़गोट के लिए गया था मैं तो यहां तक मैंने रोड देखी हुई थी अब लेकिन जो यहां नौगाउं से मोरी सांकरी वाली रोड यह मुझे नहीं पता कैसी है वाय याद यह मोरी वाली रोड पर कटके ला अब हुए नजारे शुरूर अब देखो अब देखो पहाड क्या मस्त दिख रहे हैं और अभी तो मोरी यहां से काफी दूर है अभी जो पहला आप जो नजदी की गाउं या जगे लगा लो वो है पुरोला करके एक जगे आए भी आगे आगे अब मोरी पहुंचने में यहां से अभी काफी टाइम है अब यहां से नजारे देखो क्या खुब्सूरत होते जा रहे हैं क्योंकि जितनी आगे को हम आप पढ़ते जाएंगे ना उतना ही रिमोट एरिया शुरू होता जाएगा यह देखो यह वाला इरिया क्या मस्त लग रहा है बगल से नदी जा रही है वह सामने देख रहे हो क्या मस्त गाउं है है वह देखो मुझे नहीं पता इस गाउं का नाम क्या है यह उत्तरकाशी में हूं मैं अभी अभी पुरोला से थोड़ा पहले हूं मैं बट देखो सामने कितना अच्छा लग रहा हो गाउं क्या लोकेशन है यार गाउं की क्योंके तो यह है भाई पुरोला काफी बड़ी मार्केट है अच्छे चलो भाई पुरोला भी कर दिया पार हमने अभी को बढ़ चुके हैं मोरी के लिए देखोंगे है नीचे पुरोला जो हमने पीछे छोड़ दिया है यह पूरा पुरोला है जहां सा मूटे वे आए अभी अब यहां से सीजी ता जो है सांग्री के लिए पर चलेंगे भाई और देखते हैं कैसा रहेगा आज कहां तक जा पाते हैं यह देखते हैं आज हम वैसे तो मैंने सोचा एक लिए परमिट अगर मिल जाएगा तो आगे गंगार तक चलेंगे बद देखोंग क्या होता है तो चीड के चंगलों के पीस से तो यहां पर का इरिया भी बड़ा मसता है अगे की तरफ बढ़ते जा रहे हैं थंड भी बढ़ती जा रही है क्यूंकि हरकी दून है बिल्कुल 12,000 फिट की हुँचाई पर जैसे जैसे हम उतके पास पहुंचते जा रहे हैं ठंडा भी बढ़ता जा रहा है तो भाई आगे मोरी से सांक्री की तरफ को आ गए हैं और अब हमारे बगल में चल रहे हैं यह टॉंस नदी बस अब कुछ 21 किलोमेटर यहां से सांक्री रह गया है और टाइम हो चुका है अल्मोस्ट ग्यारा बज चुके हैं अभी पांच एक मिनट वाकिए ग्यारा बजने में तो सुबह साड़े पांच बजे मैंने चलना शुरू कि आदा घर से और रुकते रुकाते आराम से लगवक ग्यारा बजे तक मैं मोरी पहुंच गया हूँ अब मुझे लगता है आदा पॉना घं नदी जा रही है अब यहां पर फूरी स्थ्राव है बाकि अभी पीछे तक तो रोड एकदम मस थी देरातून से मोरी तक की रोड मुझे एक भी जगह पर खराब नहीं मिली सारी जगह पर रोड एकदम मस थी और यहां पर भी मुझे ऐसी कुछ लग रहा है कि अच्छी रो अच्छी तो मैंने आज तक किसी के भी यूट्यूब चैनल पर नहीं देखा था आज मस थी हो जाओ अच्छी बाकि यह दिखो अब रहा किया है सांकरी बारा किलोमेटर और जैसी रोड आपको दिख रही है नहीं है बस अभी पिछले कुछ 10 किलोमेटर से ऐसी ही रोड चली भी आ रही है तो यानि जो आकरी के 15-20 किलोमेटर की रोड है सांकरी को वो थोड़ी खराब है अब सांकरी रह गया है चार किलोमेटर और रोड न पूरी खराब है याँ की और अब हम पहुच चुके हैं हमने सांकरी जो है वो प्रॉस कर लिया है और यह है वो और इस डिपार्टमेंट का गेट आइटिंग ति जहांपर से पर्मिट मिलेगा तो भाई यहां से निकल चुकों मैं आगे और अब मुझे पहुचना है तालू का तो सांकरी पीछे रह गया और यहां पर सांकरी में मिलता है पर्मिट पॉरेज डिपार्टमेंट के तरफ से चीक है अब यहां से निकलना है तालू का फटाफट साड़े बारा अल्रेडी हो चुके हैं अब तालू का पहुंचके देखतें क्या सीन होगा अब पीछे कर तो ठीक थी रोड काफी खाब सी ऐसा लग रहे थी यहां पर काम भी चल रहा है रोड बनाने का बरूर पूरी पहाड काटके बनाई जा लिए तो ऐसी कुछ रहने वाला है पूरा रोड जो सांकरी से तालू का तक है तो मुझे लगता नहीं मैं ज्यादा इसको शूट करूंगा क्योंकि पूरा रोड ही यह जो है ऐसा रहने वाला है वो देख रहा हूं सामने का रोड भी कैसा है अब यहां पर अभी रोड प्र बनीनी हुई है और चटान काटके जो है पहाड काटके रोड बनाई जा रही ह है अब यह देखो भाई वहां दूर दूर सब जिगह का नजार है ऐसे ही है यहार रास्ता देख रहो तालोका के लिए कि इतना खराब है पीछे तो मैं भाई या पीचर से वह क्या हूं इतनी लंबी लंबे पैचस से यह तो फिर भी ठीक है जो मैं पीछे वाला एरिया क्रॉस करके आया हूं इससे तो लाग गुना अच्छा है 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 हम पहुंच चुके हैं तालोका और मैंने सोचा था पहले मैं ट्रेकिंग की वीडियो यही से शुरू करूंग इसी के साथ ही बड़ अब मैं सोच रहा हूं कि मोटर व्लॉग को अल झालाग रखते हैं तो मोटर व्लॉग मैं यही पर एंड करता हूं और जल्दी मिलूँगा आपसे नए वीडियो के साथ चो कि होगा तालोका से अर्की दून का ट्रेक तो अभी यह वीडियो के साथ आपको नए वीडियो में मिलूँगा